हेलो दोस्तों, Bharat updates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज सुबह की तेरह बड़ी खबरें, तेरह बड़ी अपडेट्स आप सभी के लिए लेकर यहाँ पर आ चुका हूँ। आज है 24 मार्च 2021 बुधवार। दोस्तों स्कूलों के लिए अब जो है यहाँ पर एक को नई अपडेट आई हुई है। इसके अलावा दोस्तों बात करें तो हिमाचल प्रदेश पुलिस कांस्टेबल भर्ती पर एक नई खबर जो है, एक नई अपडेट यहाँ पर आई हुई है। जे ओ I T exam के लिए एक नई अपडेट आई हुई है। आर्मी वाली भर्ती से रिलेटेड कुछ अपडेट है और हिमाचल में दोस्तों निकली हैं सरकारी सरकारी पदों पर भर्ती, ठीक है। तो इसके बारे में यहाँ पे बात करेंगे। HPPSC की तरफ से दोस्तों यहाँ पे अपडेट रहेंगी, Hpssc की तरफ से अपडेट रहने वाली है और भी अपडेट्स अपडेट रहने वाले हैं जो कि आपको वीडियो में दिख जाएंगे। तो मतलब टोटल तेरह अपडेट्स हैं जो आपको इस वीडियो में दिखेंगी। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं पहली अपडेट से। तो ये रही, पैंतालीस साल से अधिक उम्र वालों को भी अब एक अप्रैल से लगेगा टीका। कोरोना केंद्रीय कैबिनेट की बैठक में हुआ फैसला। नई दिल्ली में चिकित्सकों और स्वास्थ्य कर्मियों ने कोविड नियमों के पालन की करने की शपथ ली। तो दोस्तों देश में जो है अब एक अप्रैल से 45 साल से अधिक उम्र वाले सभी लोगों को कोरोना टीका लगाया जाएगा। पीएम नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में मंगलवार को हुई कैबिनेट बैठक में टीकाकरण का दायरा बढ़ाने का फैसला लिया गया है। इससे पहले पैंतालीस वर्ष से अधिक उम्र के गंभीर बीमारियों से पीड़ित लोग ही टीका लगवाने के लिए पात्र थे। और ये कुछ दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। और इधर देखें तो पंजाब इक्यासी प्रतिशत सैंपल में मिला ब्रिटेन का स्ट्रेन। कोरोना से चार की मौत, आठ छात्रों समेत सोलह नए एक सौ छियालीस नए मरीज। राज्य जिला स्तर पर लगा सकते हैं पाबंदी। गृह मंत्रालय ने नए दिशा निर्देश किए जारी। तो अब जो है दो सौ दो दिन में दोगुने हो रहे मामले। देश में कोरोना वायरस के मामले दोगुने होने की अवधि घटकर दो सौ दो दशमलव तीन हो गई है। तो ये कुछ दोस्तों यहाँ पे अपडेट है, पूरा देखना चाहते हो आप पढ़ सकते हो, यहाँ पे पढ़ सकते हो अगर पूरा पढ़ना चाहो आप तो। ओके चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। हिमाचल की बात करें दोस्तों तो हिमाचल में लगातार कोरोना जो है बढ़ रहा है और एक सौ सत्तावन केस जो है आज आए हैं। ऊना में सबसे अधिक सत्तावन, हमीरपुर में सत्ताईस, कांगड़ा में बाईस, शिमला में इक्कीस, सिरमौर में नौ, सोलन में सात, मंडी में छः। कुल संक्रमितों की संख्या दो सौ इक्यासठ हज़ार पैंतीस, एक्टिव केस संख्या बढ़कर हुई एक हज़ार चार सौ पचपन। तो ये कुछ दोस्तों कोरोना की ऑफिशियल अपडेट है। ओके चलिए दोस्तों ये रही, प्रदेश में कोरोना से चार की मौत, आठ विद्यार्थियों समेत एक सौ छियालीस नए मामले। दोस्तों ये न्यूज़पेपर में आया है और जो आपको मैंने पहले बताया वो ऑफिशियल है पूरा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है लिखा गया है मंगलवार को प्रदेश में आठ विद्यार्थियों समेत कोरोना के एक सौ छियालीस नए मामले भी सामने आए हैं। टोटल एक सौ सत्तावन दोस्तों यहाँ पे मामले जो हैं आए हुए हैं। ऊना जिले में पैंतालीस, सिरमौर में तेईस, कांगड़ा में तेईस, हमीरपुर में अठारह, शिमला में चौदह, सोलन में नौ, मंडी में छः, बिलासपुर में चार, चंबा कुल्लू जिलों में दो दो मामले सामने आए हैं। पूरा दोस्तों यहाँ पे पढ़ सकते हो कहाँ पे कितने हैं, ठीक है, आपको पहले बता चुका हूँ। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही, फर्जी डिग्री मामला, तीन और गिरफ्तार, हजारों अधूरी डिग्रियां मिली। बरोटीवाला के आईईसी विश्वविद्यालय की तीन सौ अधूरी, छः पूरी डिग्रियां भी बरामद। गिरोह के दो सदस्य पहले ही गिरफ्तार। तीन दिल्ली, एक उत्तराखंड और एक हरिद्वार, एक पंजाब के फाजिलका से पकड़ा। तो जिला सोलन की बद्दी पुलिस ने फर्जी डिग्री मामले में जो है गिरोह के तीन और सदस्यों को गिरफ्तार किया है। अब तक दो महिलाओं समेत कुल पाँच पकड़े जा चुके हैं। तो ये आप पढ़ना चाहो तो पूरा दोस्तों यहाँ पे पढ़ सकते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट देख लेते हैं। तो राजधानी में नो मास्क नो सर्विस की व्यवस्था फेल। तो जो यहाँ पे कहा गया था अगर किसी ने मास्क नहीं लगाया होगा तो उसको कोई भी सर्विस नहीं दी जाएगी, बट ये व्यवस्था जो है यहाँ पर राजधानी में फेल होती यहाँ पे दिख रही है। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हो कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए सरकार की ओर से जो एसओपी के तहत नो मास्क नो सर्विस की व्यवस्था राजधानी में फेल हो गई। मुख्य सचिव की ओर से 21 मार्च को जारी आदेशों में बिना मास्क दफ्तरों, दुकानों, बसों, ट्रेनों, टैक्सियों, अस्पतालों, मंदिरों और स्कूलों, कॉलेजों में प्रवेश और किसी प्रकार की सेवा न देने के निर्देश हैं। तो ये यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों किस तरह से है, कुछ ने मास्क लगाए हुए हैं, कुछ ने मास्क नहीं लगाए हुए हैं। तो यहाँ पे कहा गया है कि घातक है ये लापरवाही। दोस्तों देखो जो ऐसा कर रहे हैं थोड़ा थोड़ा मतलब ज़्यादातर मास्क अभी फिर से लगाना शुरू कर दिए हैं, बट कुछ अभी भी है जो अपने आप को पता नहीं क्या समझ रहे हैं कि बिना मास्क के हम क्या हीरो लग रहे हैं, क्या लग रहे हैं, बट ऐसा बिल्कुल नहीं है। यहाँ पे उनकी वजह से और ख़तरा सभी को ख़तरा हो रहा है। देखिए जैसे पिक्चर्स में यहाँ पे दिखाया गया है कि मास्क नहीं लगाया है तो इनकी वजह से और, और औरों को भी प्रॉब्लम होगी। तो अपना ख्याल आपको खुद ही रखना है, मास्क कहीं भी जाना है तो मास्क लगाना है, हैंड सैनिटाइज़र ज़रूर यूज़ करना है। ओके, तो ये आप यहाँ पे देख ही सकते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। निजी स्कूलों ने बढ़ाई फीस, वार्षिक शुल्क भी वसूलेंगे। तो सरकार के आदेशों को दिखाया ठेंगा, वार्षिक फंड की भी शुरू कर दी वसूली। अभिभावकों का दावा दस फीसदी तक बढ़ा दी फीस, नाममात्र बढ़ाई है फीस, कामना बैरी। सरकार के यू टर्न लेने के बाद अभिभावकों पर बोझ डाल रहे शहर के निजी स्कूल। तो इकतीस हज़ार भरने होगी फीस। तो राजधानी शिमला के जो है निजी स्कूलों ने सरकार के कोरोना काल में वार्षिक शुल्क और अन्य फंड न वसूलने के आदेशों को दरकिनार कर दिया है। शहर के कई स्कूलों ने शैक्षणिक सत्र दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए इन शुल्कों की वसूली शुरू कर दी है। तो दोस्तों पूरा अगर आप पढ़ना चाहते हो यहाँ पे पढ़ सकते हो, बहुत लंबा ये यहाँ पे लिखा गया है और अभी मैं आपको नेक्स्ट अपडेट बता देता हूँ, ये आप पढ़ना चाहते हो पूरा पढ़ सकते हो, ठीक। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। सेना भर्ती फिटनेस टेस्ट में दो सौ बारह युवा पास। स्थानीय इंदिरा स्टेडियम में सेना भर्ती रैली में सत्रह सौ एक युवाओं में से दो सौ बारह ही शारीरिक फिटनेस टेस्ट पास कर पाए।
मंगलवार को ऊना, बिलासपुर और हमीरपुर जिलों के सभी तहसीलों से भर्ती के लिए सत्रह सौ एक युवा पहुंचे। सेना की वर्दी पहनने के लिए युवा सुबह से ऊना स्थित इंदिरा स्टेडियम के बाहर पहुंचना शुरू हो गए। मंगलवार को बारिश के चलते भर्ती प्रक्रिया में खलल पड़ा और भर्ती प्रक्रिया में सुबह छः बजे शुरू हुई दौड़ को बारिश को देखते हुए आठ बजे तक रोकना पड़ा। इस, इसे दोबारा साढ़े तीन बजे शुरू किया गया और पाँच बजे को पूरी हुई। तो ये कुछ दोस्तों यहाँ पे अपडेट है सेना भर्ती से रिलेटेड। चलिए नेक्स्ट अपडेट देख लेते हैं। तो ये रही दोस्तों, रेंज फॉरेस्ट अधिकारी बनने का मौका उन्नीस अप्रैल तक करें आवेदन। दोस्तों ये वैकेंसी जो है यहाँ पे निकली हुई है आपकी Hpppsc में, हिमाचल प्रदेश public service commission Shimla की तरफ से। तो लोक सेवा आयोग के माध्यम से अनुबंध आधार पर भरे जाएंगे पद इक्कीस से इकतीस की इसमें जो है एज रखी गई है। पंद्रह हज़ार एक सौ रुपये मिलेगा वेतन। इसके बाद जो है जब कॉन्ट्रैक्ट बेस पूरा हो जाएगा उसके बाद आपकी सैलरी बढ़ जाएगी। तो यहाँ पर जो है दोस्तों इक्कीस से इकतीस वर्ष की आयु के युवा इसके लिए भाग मतलब अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर जो है अलग अलग श्रेणियों के अलग अलग वैकेंसीज हैं दोस्तों, ठीक है। और ये आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत सारी वैकेंसीज हैं अलग अलग। तो नोटिफिकेशन आ चुका है, मैं देखूँगा Telegram के ऊपर आपको प्रोवाइड करवा दूँगा, ठीक है। ग्रेजुएशन शायद उसके लिए कुछ सब्जेक्ट में अगर आपने की है तो आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हो। हाँ, तो ये देखो हिमाचल की संस्कृति बोलने की समझे जाने वाली समझने आ, समझ रखने वाले की को भर्ती में प्राथमिकता दी जाएगी। ये देखो कृषि, botany, chemistry, computer application, engineering, environmental science, forestry, geology, बागवानी, गणित, फिजिक्स, सांख्यिकी, वेटरनरी साइंस में बीए करने वाले भर्ती में शामिल हो सकेंगे। बीए बीसी करने वाले इसमें शामिल हो सकेंगे। तो इन सब्जेक्ट में किसी ने की है बीए या बीएससी कुछ भी, तो वो भी इसमें भाग ले सकते हैं, वो भी अप्लाई कर सकते हैं। ओके, तो ये आप देख लो कौन कौन से सब्जेक्ट यहाँ पे बोले गए हैं, वही इसमें भाग ले सकते हैं। ओके, चलिए दोस्तों, पुरुषों के लिए 25 और महिलाओं के लिए 16 किलोमीटर की दौड़, तो ये फिजिकल टेस्ट है कुछ। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही, एमएससी नर्सिंग के मॉपअप राउंड के लिए मांगे आवेदन। तो हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय ने आईजीएमसी स्थित सिस्टर निवेदिता नर्सिंग कॉलेज में रिक्त चल रही एसएमसी एमएससी की खाली सीटों के लिए मॉपअप राउंड की काउंसलिंग के लिए ऑनलाइन आवेदन मांगे हैं। ऑफलाइन आवेदन स्वीकार नहीं होंगे। 25 मार्च तक जो है विश्वविद्यालय की वेबसाइट के माध्यम से सौ रुपये के शुल्क के साथ आवेदन किया जा सकेगा। तो ये दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट है। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही, टीजीटी मेडिकल की लिखित परीक्षा का परिणाम घोषित। हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग ने जो है टीजीटी मेडिकल की 136 पदों के लिए ली गई लिखित परीक्षा का परिणाम घोषित कर दिया। इस परीक्षा में 415 अभ्यर्थी उत्तीर्ण हुए हैं। उत्तीर्ण अभ्यर्थियों की मूल्यांकन परीक्षा 26 अप्रैल से उनतीस अप्रैल को होगी। तो वेबसाइट पर आप रिजल्ट देख सकते हो। चलिए नेक्स्ट अपडेट दोस्तों ये रही, जियो की बी सीरीज के प्रश्न नंबर 16 पर अभ्यर्थियों ने उठाए सवाल। दोस्तों कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से लिया गया जूनियर ऑफिस असिस्टेंट IT की जो आंसर की वहाँ पे जारी की गई थी और उसमें जो है अभी अभ्यर्थियों ने प्रश्न चिन्ह खड़े किए हैं। परीक्षा की बी सीरीज के 16 नंबर प्रश्न पर सवाल उठाए हैं। इस प्रश्न की ऑप्शनों में आयोग पॉइंट लगाना भूल गया है।
तो यहाँ पर ये कुछ दोस्तों कहा गया है और लेकिन आयोग की ओर से परीक्षा में ऐसे ऐसे प्रश्न पूछे गए थे जो जमा दो पास अभ्यर्थियों के लिए हल करना मुश्किल था। यहाँ पे कहा गया है कि न्यूनतम योग्यता जो है क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ रखी गई थी, बाहर बारह पास जो है रखी गई थी, बट ऐसे प्रश्न पूछे गए थे जो कि दस प्लस टू लेवल के अभ्यर्थियों को हल करना मुश्किल था। दोस्तों इसके अलावा जो कोई भी यहाँ पे क्वेश्चन है जो गलत क्वेश्चन Hpssc ने यहाँ पे प्रिंट किए हैं या इनके ऑप्शंस गलत गलत हैं आंसर की में, तो आप उनको जो है ऑब्जेक्शन कर सकते हो। आपको कुछ नहीं करना, वहाँ पे अपनी रोल नंबर जो अनुक्रा अनुक्रमांक होता है आपका वो लिखना है, सीरीज़ लिखनी है और इसके अलावा बहुत सारे दो तीन चीज़ें हैं वो लिखनी है आपको, ठीक है। और उसके बाद आपको वो क्वेश्चन लिखना है जो सीरीज़ में उन्होंने गलत आंसर दिया है और जो क्वेश्चन नंबर भी लिखना है साथ में। और उसके बाद उसका कोई डॉक्यूमेंट प्रूफ है अगर आपके पास तो वो आपको या तो आप अपने आप खुद जो है हमीरपुर में जाके चयन आयोग हमीरपुर में जाके जमा करवा सकते हो, या आप जो है पोस्ट ऑफिस के द्वारा भी उसको सेंड कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि यहाँ पे आंसर की मैं गलत आंसर दिया है और आपका आंसर बिल्कुल सही है और आंसर की मैं आंसर जो है गलत दिया है, तो उसके लिए उनतीस तारीख लास्ट डेट रखी गई है। उनतीस से पहले पहले आपको वो सेंड कर देना है, फिर उसका जो है नंबर आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो एक को नहीं, बहुत सारे स्टूडेंट्स वो वो ये करना पड़ेगा क्योंकि एक से वो चेक नहीं करेंगे, ठीक है। ज़्यादा स्टूडेंट्स होंगे तभी वो उस क्वेश्चन को चेक करेंगे। तो सभी से यहाँ पे रिक्वेस्ट है, अगर इसको लगता है कि हमारा क्वेश्चन ठीक है और आंसर की मैं आंसर गलत दिया है तो आप वहाँ पे उनको ऑब्जेक्शन कर सकते हो, ठीक है। जो आपके आंसर की है उसमें नीचे लिखा हुआ क्या क्या लिखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट दोस्तों ये रही। अब स्कूलों में शुरू होगा सेमेस्टर सिस्टम। दोस्तों स्कूलों के लिए नई खबर यहाँ पे, तो हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड ने नौवीं से जमा दो की कक्षाओं के लिए तैयार किया खाका। हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड सूबे के स्कूलों में सेमेस्टर सिस्टम शुरू करने की तैयारी में है। बोर्ड ने उन्नीस सूत्री खाका भी तैयार किया है। यह फैसला स्कूली बच्चों के बस्तों का बोझ कम करने के तहत लिया गया है। इसके अलावा भी कई और योजनाएं बोर्ड ने तैयार की है, जिनका खाका बोर्ड से संबंधता प्राप्त सरकारी गैर सरकारी स्कूलों के प्रधानाचार्यों को भेज दिया गया है। अब जो है नई शिक्षा नीति के तहत सेमेस्टर सिस्टम नौवीं से जमा दो तक की कक्षाओं के लिए शुरू होगा। यह फैसला स्कूल बैग पॉलिसी 2020 के तहत लिया गया, जिसका उद्देश्य बस्ते का बजट कम करना था। किताबों के लिए लोकर सिस्टम भी होगा। एक डेस्क पर बैठे दो विद्यार्थी किताबें साझा भी करेंगे। बोर्ड अध्यक्ष डॉक्टर सुरेश कुमार सोनी ने ये जानकारी यहाँ पे दी है। दोस्तों स्कूलों के लिए एक नई अपडेट है। ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट देख लेते हैं। दोस्तों पुरानी व्यवस्था में ही होगी सिपाही भर्ती, सौ रुपये अतिरिक्त शुल्क यहाँ पे अभी लगेगा। तो कोविड के कारण प्रदेश पुलिस मुख्यालय नई व्यवस्था नहीं करना चाहता है लागू। तेरह सौ चौंतीस पद भरे जाने हैं विभाग में, नौ सौ छिहत्तर पद पुरुष अभ्यर्थियों के लिए। तो हिमाचल प्रदेश पुलिस में जो है तेरह सौ चौंतीस पदों को पदों पर होने वाली जो है भर्ती की व्यवस्था पहले की तरह ही रहेगी। इस बार भर्ती के लिए आवेदन करने वाले युवाओं से शुल्क, मूल शुल्क के अलावा कोविड शुल्क के रूप में सौ रुपये अतिरिक्त लिए जाएंगे। इस शुल्क का उपयोग भर्ती की प्रक्रिया के दौरान प्रदेश सरकार की ओर से तय कोविड प्रोटोकॉल लागू करने के लिए किया जाएगा। कोविड के चलते पुलिस मुख्यालय ने सरकार को पत्र लिखकर शेड्यूल में बदलाव की अनुमति मांगी थी। कहा गया है कि कोविड की वजह से शारीरिक दक्षता परीक्षा कराने के बजाय पहले लिखित परीक्षा करवाने की, की जाए। तो यहाँ पे ये कहा गया था, इसे लिखित परीक्षा में उत्तीर्ण न होने पर काफ़ी अभ्यर्थी बाहर हो जाएंगे और पास अभ्यर्थी होने वाले अभ्यर्थियों के लिए शारीरिक दक्षता परीक्षा के दौरान पुलिस लाइनों या केंद्रों पर कोविड प्रोटोकॉल के अनुसार व्यवस्था करने में आसानी होगी। मतलब ये इन्होंने सरकार को भेजा था कि पहले हम रिटन टेस्ट करवा लेते हैं, उसके बाद हम जो है दूसरा जो आपका फिटनेस टेस्ट होता है वो करवा लेंगे। तो ये कुछ सोचो यहाँ पे कहा गया है। हालांकि सरकार ने इस पर लंबे समय तक जवाब नहीं दिया। ऐसे में अब पुलिस मुख्यालय ने तय किया कि पुरानी व्यवस्था में ही भर्ती को कराया जाएगा। फिलहाल सरकार से इंटरव्यू को लेकर निर्णय के लिए मुख्यालय इंतजार कर रहा है। सिपाही भर्ती में कुल तेरह सौ चौंतीस पदों को भरा जाना है। इसमें नौ सौ छिहत्तर पद पुरुष और दो सौ सतासठ पद महिला कांस्टेबल के हैं। इसके अलावा कांस्टेबल चालक के जो है इक्यानवे पदों को भी यहाँ पे भरा जाएगा, आवेदन मांगे जाने हैं। तो अभी तक दोस्तों यहाँ पे नोटिफिकेशन नहीं आया है। जैसे ही कोई नोटिफिकेशन इसके बारे में आएगा वो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। अभी तक यहाँ पे नोटिफिकेशन नहीं आया है दोस्तों, ठीक है। उसी में पूरा पता फिर चल पाएगा। तो पूर्व की तरह पहले शारीरिक दक्षता और फिर अभ्यर्थी की ली जाएगी लिखित परीक्षा। तो अभी आपका जो है फिटनेस टेस्ट ही होगा, ठीक है, रनिंग होगी, उसके बाद ही आपका रिटन टेस्ट होगा पहले के जैसे ही। इन्होंने यहाँ पे बदलने की ट्राई की थी, इनको लिखा था, बट अभी इनकी तरफ से कोई जवाब नहीं आया है। तो पुलिस विभाग ने भी फैसला लिया कि पहले के जैसे ही प्रक्रिया लागू की जाएगी। दोस्तों ये थी कुछ अप और आपको ये वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.